तरेश शी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार सर्ण सवाल करिए यह सवाल यह है कि मेरी उम्र है फटास वर ठीक है जिन मेरे पेट में गैस बनती है बहुत ज्यादा और प्रीजी से अराम ही नहीं नहीं जादे कि गैस पेट का ठीक होना जरूरी है सिहत्मन जिन्दगी गुजारने के लिए और वो नुस्का जो मैं अक्सर बताता हूं अगर आपने कोशिश नहीं की तो उसे कोशिश करें देखो आपड़ो वालों यह छे चीज़े आपके किचन की हैं एक चीज़ शायद बहार से लेनी पड़े और सब परहिवारों में इस साथों चीज़े किचन में मिलती है सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेथी पिर से एक बार बोलता हूं सौफ सौंट जीरा अजवाइन धनिया मेथी यह सौ सो ग्राम खरीद कर पाउडर बना लें और एक आता है नमक जैतुन नमक जैतुन ऐसा विशेश नमक है जो देखने में नमक जैसा और स्वाद में नमकी नहीं होता तो ये अलग से लेकर रखते हैं अच्छे परिवार तो सबी रखने लगे अब ये च्छे चीजों का पाउडर आप एक चमच खाएं और एक चुटकी नमक जैतुन दो गिलास पानी मिला कर पी लिया करें जिनमें एक बार या दो बार खाने से पहले लेना अच्छा है बाद में भी ले सकते हैं ये आपके दस रोगों में काम आता है तकरीबन लिए एक तो एसिडिटी कब्स बावासीर ये तीन रोग हो गए एसिडिटी कब्स बावासीर इन्फेक्शन सूजन सूजन पेट में हो मैदे में हो लीवर में हो लीवर भी बढ़ जाता है ना लीवर फैटी लीवर हो गया पिर किड्नी में हो सूजन infection किड्नी में हो या पेट में हो इन सब के लिए बहुत फाइदे मन्द है और पिर skin की problem यानि दाने निकलते हो महासे निकलते हो खुजली होती हो इन सब के लिए बहुत अच्छा नस्खा है आप इसे इस्तेमाल करें और फाइदा उठाएं नस्खा पानी से लेना है बहुत बहुत शुक्रिया